Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? हम सब भी बहुत बढ़िया हैं। तो जी व्लॉग शुरू हुआ है मंडे की मॉर्निंग से और ये सुबह का टाइम है सवा सात बजे का। हम लोग वेट कर रहे हैं हनी की वैन का और बाहर ना बारिश आ रही है। Saturday Sunday Sunday Monday Tuesday तीन दिन तक बारिश रही थी, कभी हो रही थी कभी बंद हो रही थी, है ना। तो यहाँ पर जो है बच्चे और हस्बैंड जी जा चुके हैं, तो मैंने लगाई हुई है मशीन और यहाँ पर आ गई हूँ मैं नहाकर। और तबीयत में अभी मेरे ज़्यादा सुधार नहीं है, समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है, क्योंकि फ़ीवर जो है वो भी नहीं शो कर रहा है और जो बॉडी है ना बहुत ज़्यादा पेन कर रही है। और होता है ना जैसे हाथ पैर ढीले हो जाते हैं, कांपने लग जाते हैं, कुछ ऐसा ही मेरे साथ हो रहा है। तो यहाँ पर जो है नहा के मैं आ गई हूँ और बस वही सिंपल सा थोड़ा सा क्रीम हो गया, काजल हो गया और सिंदूर बिंदी, बस यही। तो जी बस यहाँ पर जो है थोड़ा सा हाथ भी जोड़ लूँगी और उसके बाद करूँगी मैं नाश्ता, क्योंकि ना सुबह सुबह चाय पीती हूँ मैं, उसके बाद फिर वही है जैसे ये लोग जाते हैं तो सफाई वगैरह करती हूँ मैं, उसके साथ में मुझको दस सवा दस बज जाते हैं या साढ़े दस भी बज जाते हैं। तो बस फिर उसके बाद ना नहाते ही थोड़ा सा हाथ जोड़ के मैं नाश्ता करने लग जाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने कॉफ़ी बनाने रख दी है और जो भी बर्तन थे जो मैंने सुबह धोए थे वो मैंने लगा लिए हैं और फिर मैं कर लूँगी नाश्ता। तो वही है, कॉफ़ी जो है ना पसंद आती है मुझे मोस्टली इस वाले टाइम पर। सुबह के टाइम पे मैं चाय पीना पसंद करती हूँ और इस समय ना नाश्ते के टाइम पे मैं कॉफ़ी पीना ज़्यादा पसंद आता है मुझे। तो डॉक्टर पे गई थी मैं संडे वाले दिन, तो उन्होंने मुझे दवाइयाँ दी हुई हैं, वही मैं दवाई अभी ले रही हूँ। और मेरे रिएक्शन देख लीजिए। <laughs>
गुड मॉर्निंग जी, आज दिन है मंडे का और सुबह के जो काम है ना <laughs> बस ऐसे ही मतलब ज़बरदस्ती कर करके वो मैंने कर लिए हैं। और तबीयत जो है ना फ्राइडे से ठीक नहीं है मेरी। फ्राइडे आफ्टरनून से ना आ, मतलब जैसे होता नहीं फीवर हो बॉडी में, ऐसी वाली फीलिंग आ रही है। लेकिन थर्मामीटर देखती हूँ ना तो उसमें कोई भी मतलब फीवर तो नहीं है और ठंड शायद हो भी रही है आजकल ना, वैसे ही मतलब थोड़ी सी ठंड जाने लगी थी फिर वापस लौट लौट के ठंड आ रही है, तो ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही है। और ये कैप तो उतर ही नहीं पा रही है, कैप जो है मैं तो छोड़ ही नहीं पा रही हूँ। <laughs> कई लोग हैं जो स्वेटर हाफ पहनने लग गए हैं, लेकिन पता नहीं मेरे से तो जा ही नहीं रहा, ठंड बहुत ज़्यादा लग रही है। सैटरडे का दिन ऐसे ही निकाल दिया, मैंने कहा चल ठीक हो जाएगा। फिर संडे को जो है ग्यारह बारह बजे के आसपास फिर हम लोग दवाई लेने के लिए गए, तो मैं दवाई लेके आई डॉक्टर से, पर्टिकुलर दवाई लेके आई। नहीं तो उससे पहले ना दो दिन मैंने क्रोसिन खाई थी, बिना मुझे ज़्यादा आराम नहीं लग रहा है। और सैटरडे संडे तो चलो इनकी छुट्टी थी तो थोड़ा मैंने काम किया और थोड़ा इन्होंने हेल्प कर दी और थोड़ा छूट भी जाता है। छुट्टी वाले दिन ये होता है ना कि इनको ऑफिस भी नहीं जाना है, बच्चों को स्कूल भी नहीं जाना है, तो थोड़ा सा रेस्ट हो जाता है। आ रही हूँ ना जिस तरीके से फ्राइडे से मेरी तबीयत खराब है तो फ्राइडे की मॉर्निंग में मैंने कपड़े धोए थे, उसके बाद मैंने कपड़े भी नहीं धोए हैं। तो आज मैंने मशीन भी लगाई हुई है और कपड़ों का इतना ढेर है, इतना ढेर है और बाहर आ रही है बारिश। <laughs> कपड़े भी पता नहीं कैसे सूखेंगे ना। तो ये तो मुझसे कह रहे थे कि तुम काम मत करना, रहने देना, लेकिन एक बात यह है कि देखो काम मैं नहीं करूँगी तो फिर कौन करेगा, काम होंगे कैसे, है ना। अपना काम मैं नहीं करूँगी तो फिर कौन करेगा, चाहे जितनी तबीयत ख़राब हो। बस ये हो सकता है कि हम कुछ कामों को ना छोड़ सकते हैं, लेकिन पूरा काम तो नहीं छोड़ सकते हैं। अब जैसे खाना बनाने का है तो खाना तो मुझे बनाना ही था, बच्चों को तैयार करके भेजना ही था, उसमें तो कुछ वो नहीं है। और छुट्टी अगर करा भी लेती ना तो आज हनी का जो है पीटी चल रहे हैं इसकी, आज उसका एग्ज़ाम था तो आज तो जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और पोछा मैंने छोड़ दिया है और बस अब पीती हूँ मैं गर्मा गर्म कॉफ़ी पीती हूँ और फिर उसके बाद जाती हूँ फिर कपड़े धोने के लिए, क्योंकि पौने ग्यारह हो चुके हैं, मुझे कपड़े धोने हैं और उसके बाद मीहू को लेने भी जाना है।
तो जी बस नाश्ता मैंने कर लिया है और आ गई हूँ मैं यहाँ पर कपड़े धोने के लिए। और बाहर ना बारिश का मौसम हो रहा है, लेकिन ये है कि बारिश नहीं आ रही है तो कपड़े मैं सोच रही थी कि बाहर ही डाल दूँगी, क्योंकि थोड़ी बहुत जो बाहर की हवा लगती है तो सही रहता है ना, अंदर ही अंदर कपड़े अगर सूखते हैं ना तो एक अजीब सी स्मेल आने लग जाती है उसमें। तो वही है कि कपड़े धो धा के मैंने बाहर सुखा दिए और चली गई थी मैं मीहू को लेने के लिए। तो जी अब यहाँ पे लंच टाइम हो गया है और खाना मैंने बना लिया था, मीहू को लाते ही मैं खाना बना लेती हूँ। यहाँ पर जो है दोनों बच्चे आ चुके हैं और दोनों बच्चों को मैं खाना दे रही हूँ। तो टीवी देख के ना खाना ज़्यादा <laughs> खाना पसंद करते हैं वो लोग, बच्चे दोनों जो हैं, तो ये अंदर बैठ के ही खाना खाते हैं। तो इस तरीके से मैं इनको यहाँ पर खाना दे दूँगी। और साथ में ना तीन बजे का टाइम हो रहा है तो बाहर जो है हल्के हल्के बादल लगने लग गए थे, तो मुझे लगा कि कपड़े भी निकाल लेने चाहिए। तो थोड़ी देर में जो है मैं कपड़े भी निकाल लूँगी। और यहाँ पर बच्चे आए हुए हैं तो बच्चों ने सामान देखिए इस तरीके से फैलाया हुआ है। और वैसे तो बच्चे अपना जो है टिफ़िन वगैरह निकाल लेते हैं, लेकिन होता है ना कभी-कभी बच्चे ही हैं, कभी भूल जाते हैं। वैसे तो मैं उनसे बोलती हूँ कि बच्चों आते हो तो अपना टिफ़िन वगैरह निकाल लिया करो, लेकिन कभी-कभी जो है वो भूल भी जाते हैं। तो यहाँ पर है मैं उनके जो है टिफ़िन निकाल ले रही हूँ और साथ में ना आई कार्ड, बेल्ट और टाई वगैरह जो होती है ना मैं सीधे बैग में ही डाल देती हूँ, क्योंकि क्या होता है कई बार जब हम घर पर इन चीज़ों को रखते हैं तो बच्चे अगर पहनना भूल गए हैं तो वो चीज़ घर पर ही रह जाती है। तो, तो अगर वो बैग में हो ना तो स्कूल जाके भी वो पहन सकते हैं अगर घर पर पहनना भूल गए हैं तो। तो मैं शुरू से यही करती हूँ, आई कार्ड, बेल्ट, टाई सीधे इनके बैग में ही रखती हूँ। कई लोग जो होते हैं ना घर में हैंग करके रखते हैं, मैं ऐसे नहीं रखती हूँ। तो जी बालकनी में आ गई हूँ और देखिए कबूतर के पंजों के निशान <laughs> क्योंकि हमारे यहाँ ना कबूतर बहुत परेशान करते हैं। तो होता है जो रेलिंग पे कपड़े डालती हूँ ना मोस्टली उन पे तो निशान बना ही देते हैं, तारों में नहीं दिक्कत होती है, रेलिंग पे ही बैठते हैं। तो यहाँ पर जो है थोड़ा मौसम हो रहा था बादल वाला, तो मैंने कहा चलो जब तक मैं बर्तन वगैरह कर लेती हूँ और किचन भी साफ़ कर लेती हूँ तब तक थोड़े से और सूख जाएंगे बाहर। तो वापस आ गई हूँ किचन में, किचन को क्लीन कर लिया है और बर्तन खाली करके मैंने यहाँ पर जो भी गंदे बर्तन थे वो मैं धो लूँगी।
तो जी शरीर तो जो है ना ढीला हो ही रहा है, लेकिन वही है, काम करने हैं तो करने हैं। अगर ये काम मैं नहीं करूँगी तो कौन करेगा, ये वाली बात है। तो बस जी यहाँ पर जो है मैंने दवाई खा ली है और जो कपड़े हैं ना वो मैं अंदर ले लूँगी, क्योंकि अभी मैं थोड़ा रेस्ट करूँगी, क्योंकि अगर बारिश आ गई तो मुझे पता नहीं चलेगा। और जो बच्चे हैं ना उनसे आ, मैं रेलिंग से कपड़े जो है वो नहीं निकलवाती हूँ, क्योंकि होता है ना बच्चे ना लटक जाते हैं रेलिंग पे, इसलिए जो भी है कपड़े मैं ही निकालती हूँ। तो मैं निकाल के इनको अंदर फैला लूँगी। तो यही होता है, बारिश जब होती है ना तो अंदर रेलिंग में ही कपड़े फैलाने होते हैं, बस ये कि थोड़ी बहुत तो हवा इनमें लगी गई है। तो दवाई मैंने खा ली थी, तो उसके साथ तो भाई रेस्ट बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो है मैं आधे घंटे लेटूंगी, क्योंकि फिर शाम को है बच्चों को पढ़ाना है और जो खाने की तैयारी होती है वो भी करनी होती है। तो इसी के साथ ही मैं अपने व्लॉग का भी एंड करती हूँ। व्लॉग आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, और जो भी न्यू आ रहे हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आगे भी आपको बहुत अच्छी वीडियोस देखने को मिलेंगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, like and subscribe please don't forget, bye.